हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। सो गाइस, जैसा कि आप सबको पता है m.ed का एंट्रेंस एग्जाम हो चुका है, तो आज हम बात करने वाले हैं कि उसकी कट ऑफ क्या रहने वाली है। ठीक है, तो हम एक एक चीज़ को बहुत ही डिटेल से एनालाइज करेंगे और फिर हम फाइनल कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कि आखिर हमारी कट ऑफ कितनी रह सकती है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको एक मोटा मोटा अंदाज़ा बन सके कि आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि हम देखें कि इस बार कितनी कट ऑफ जाने वाली है, उससे पहले हम ज़रा पिछले साल की चीज़ों को एनालाइज करते हैं। ठीक है, तो 2022 में जब एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था वो भी सेम इसी पैटर्न पर कराया गया था। ठीक है, पैटर्न में थोड़ा सा बदलाव हुआ है, क्या हुआ है वो हम अभी बात करने वाले हैं। जैसा कि आप सबको पता है, नोटिफिकेशन जब आया था तो उसमें लिखा हुआ था 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स। ठीक है, 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था, लेकिन जो पिछले साल पेपर हुआ था उसमें 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स के दिए हुए थे। ठीक है, लेकिन जब आप इस बार पेपर देने पहुंचे तो वहां पर आपको क्या देखने को मिला कि 100 क्वेश्चंस कितने मार्क्स के हो गए, 400 मार्क्स के हो गए। ठीक है, तो मार्क्स और क्वेश्चन से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपको सिर्फ इस चीज़ पर ध्यान रखना है कि आपके मैक्सिमम क्वेश्चन सही हो सकें। ठीक है, क्योंकि जितने क्वेश्चन सही होंगे उसी का दो गुना कर लीजिए या उसी का चार गुना कर लीजिए या उसी का छः गुना कर लीजिए, उससे ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। ठीक है, जिस चीज़ का इम्पैक्ट पड़ता है हम उस चीज़ पर बात करने वाले हैं। ठीक है, तो 2022 का जो पैटर्न था उस पैटर्न को पहले हम समझेंगे, उसके बाद इस साल वाले को समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले लेवल ऑफ द पेपर की अगर आप बात करें तो 2022 का जो लेवल था वो ईजी टू मॉडरेट था। ठीक है, यानी कि जो पिछली बार पेपर आया था वो कैसा था, इजी ज़्यादा था और उसके बाद मॉडरेट की तरफ थोड़ा थोड़ा शिफ्ट हो रहा था। ठीक है, पिछली बार क्वेश्चंस कितने थे, 100 क्वेश्चंस थे, मार्क्स कितने थे, 200 मार्क्स थे। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं कि पिछली बार रैंक फर्स्ट कितनी बनी, तो पिछली बार जो फर्स्ट रैंक बनती है वो बन जाती है 154 मार्क्स पर। ठीक, तो 154 मार्क्स मतलब 77 क्वेश्चंस, यानी जिस बच्चे के पिछली बार 77 क्वेश्चंस ठीक थे उसकी क्या थी, फर्स्ट रैंक थी। ठीक है, जबकि पेपर कैसा था, इजी टू मॉडरेट की तरफ शिफ्ट हो रहा था। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि पेपर पिछली बार इजी था, इजी से मॉडरेट की तरफ था, लेकिन इस बार जो पेपर था वो थोड़ा सा कैसा था, टफ की तरफ शिफ्ट हो रहा था। ठीक है, तो चलिए अब उस पर बात करते हैं। तो अब बात करते हैं कि जो इस बार का पेपर था 2023 का वो कैसा था, लेवल ऑफ द पेपर कैसा था, तो मॉडरेट से टफ की तरफ जा रहा था पेपर। ठीक है, यानी पिछली बार जो पेपर इजी से मॉडरेट की तरफ था वो इस बार कैसा था, मॉडरेट से टफ की तरफ पेपर शिफ्ट हुआ था इस बार। ठीक है, तो कई सारे लोगों को काफ़ी समस्या आई। क्वेश्चंस की अगर बात करें तो 100 क्वेश्चंस थे, इस बार मार्क्स का जो पैटर्न उन्होंने चेंज किया तो वो कितने कर दिया, 400 मार्क्स उन्होंने कर दिए। ठीक है, तो अब क्या रहेगी फर्स्ट रैंक, कितने मार्क्स पर फर्स्ट रैंक मिल जाएगी और कितने क्वेश्चंस हमारे सही होने चाहिए कि हमारी फर्स्ट रैंक बन जाए या फिर हम उस मेरिट में आ जाएं। ठीक है, तो चलिए इस पर हम बात करते हैं।
तो अगर हम बात करें एम एड एंट्रेंस 2023 की कट ऑफ की, तो कट ऑफ जो रहने वाली है वो क्या रहने वाली है, वो रहने वाली है 55 क्वेश्चन से लेकर के 60 क्वेश्चंस के बीच में, ठीक है। अगर आपके 55 क्वेश्चन से 60 क्वेश्चंस के बीच में आते हैं तो आपको गवर्नमेंट सीट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनके 30 टू 40 के बीच में क्वेश्चंस ठीक हो रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपके क्वेश्चंस 55 से 60 के बीच में ठीक हो रहे हैं तो आप ये मान करके चलिए आपको गवर्नमेंट सीट मिल सकती है, ठीक है। प्लस माइनस इसमें टू कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन हमें इसमें देखने को मिल जाए, ठीक है। अगर किसी के 60 प्लस क्वेश्चंस ठीक हो रहे हैं तो वो ये मान करके चले कि उसको गवर्नमेंट सीट आराम से मिल जाएगी, ठीक है। तो आपके जो मार्क्स बनेंगे वो कितने बनेंगे, 220 से लेकर के 240 मार्क्स के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आप ये मान कर चलिए कि आपकी एक गवर्नमेंट सीट पक्की है, ठीक है। तो ये एक मोटा-मोटा अंदाज़ा था जो मैंने क्वेश्चन पेपर के बेसिस पर और जो बच्चों के फीडबैक आए उसके बेसिस पर बनाया है, ठीक है। हो सकता है ये अंदाज़ा सही भी हो जाए और हो सकता है गलत भी हो जाए, लेकिन फिर भी आप ये मान करके चलिए कि जो कट ऑफ रहने वाली है वो 55 से 60 क्वेश्चंस के बीच में ही रहेगी, ठीक है। प्लस माइनस टू आप कर सकते हैं, क्योंकि प्लस माइनस टू इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि शिफ्टेशन हो जाता है, ठीक है। हो सकता है जो चीज़ मुझे टफ लग रही हो, हो सकता है वो उनको टफ ना लगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको पूरी कट ऑफ के बारे में जो बताया है मैंने वो आपको समझ में आ गया होगा। तो जो कट ऑफ है वो इसी के आसपास रहने वाली है। जिनके भी मार्क्स इनके बीच में बन रहे हैं वो ज़्यादा पैनिक ना हो, और जिनके मार्क्स कम हो रहे हैं वो भी अगर चाहते हैं एमएड करना तो सेल्फ फाइनेंस कॉलेजेस से कर सकते हैं, या फिर अगर वो चाहते हैं कि हम कोई और तैयारी करें या किसी और यूनिवर्सिटी का एमएड एंट्रेंस दें तो वो भी बिल्कुल स्वतंत्र रूप से उसे दे सकते हैं। आराम से अपनी तैयारी कीजिए और अगला अपना अटैम्प्ट देने के लिए तैयार हो जाइए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।